चन्बध हापुर के थाना बहादुरगाड छेतर के गाउं सलोनी के हरुमान मंदिर के पुजारी सीता राम बाबा का शब मंगलवार की सुबा फासी के फन्देध पर लटका हुआ मिलने से संसरी फ्याल गई मंदर के पुजारी की मौत की खाबर पाकर मौके पर ग्रामिणों की भीड कठा हो गई पुलिस ने शब को पोस्माटम के लिए फेश दिया है गाउन सलोनी के गंगा प्रसाथ का बेटा उमेश कुमार दस साल पहले बाबा बंगया और अपना नाम सीता राम बाबा रख लिया उमेश ने ही सलोनी में हनुमान मंदिर बनवाया और मंदिर में ही रहने लगे ग्रामिण बताते हैं कि बाबा की पतनी कमलेश भी सादवी बन कर प्रजगाड के किसी आश्रम में रहने लगी ये मेरे चाचा हैं, तो सर मेरे पिता जी यहां मंदर में साप सपाई करते हैं, वो सुबह साप सपाई करने के लिए आये थे, तो इन्होंने देखा कि रोज सीतरा हम होती थी, लेकिन आज वो बोले नहीं, मेरे पापा ने मुझे जाके बताया कि एक बार मंदर पे चला जा, मैं देखने आया, तो मुझे गाय रहकती मिली, गाय रहकने के बाद मैंने गाय के गोवर अटा के चारा डालना चाहा, चारा डाला अंदर गया तो कुंदी लगी थी, अंदर से, मैंने अपने पापा को बताया कि पापा अंदर से कुंदी लगी है, तो मैंने सर उपर से वि बात मंगलवार की सुबा की है जब गिरामिड मंदिर पहुंचे और बाबा दिखाई नहीं दिये गिरामिडों ने बाबा के कमरे में खिड़की से छाक कर देखा तो बाबा का शेफ फंदे से लड़का था मंदरी के पुजारी की मौत की खबर पूरे काउं में आग की तरह फैल गई मौके पर गिरामीड एकठा हो गए और पुलिस को सूचना दी आज दिनाम चारप्टुगर को थाना भादोगर में सूचना प्राप्त होई कि ग्राम सिनौली के हर्मान मंदर के पुजारी थाना भादोगर पुलिस ने मौके पर पहुँचकर गेट को तोड़ा और फिर बाबा का शब बरामत कर पोस्माटम के लिए फेज़ दिया पुलिस का कहना है कि प्रतम द्रस्टिया से आत्म हत्या का मामला प्रतीत होता है जिसके पीछे पारिवारिक कारण हो सकता है पुलिस का मामला प्रतम होता है तोदिय का समेश प्रतम होता है पारिक का यद leverage की फैसरे का मामला प्रतन है झाल प्रत writes प्रत कर लान होताज मंइब साथ्ब keyword झार्याम जिसके लिए corona प्रतम हात्सबरुब